नमस्कार एक बार फिर स्वागत है आप सबका अचूख समाचार में आज की बात में हमारे साथ जूड रहे हैं लोग प्रिये सांसत डॉक्टर अशोक वाजपई जी सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है अचूख समाचार में सर आपसे जानना चाहेंगे सांसत साहब से कि टीका करण जो हो रहा है उसके लिए आप हमारे चैनल के माध्यम से लोगों को बताईए लोगों के जागरू करिए कि यह कितना जरूरी है यह टीका हमारे देश के लोगों के लिए दिखे जो कोविट की दूसरी वेव आई है और जिस तरह से बड़े प्रैमाने पे लोग संक्रमित हो रहें उसका एक माध्य प्रक्षा कवच है वेक्सिनेशन बिना किसी भय के लोगों को आगे बल करके वेक्सिनेट कराना चाहिए इनका पहला टीका नहीं लगा उनको प् निशानी नहीं बलकि एक आत्मविश्वास जगा है इस महामारी में वेक्सिनेशन होने से कईसी सीमा तक हम सुरक्षित हैं तो मैं सभी अपने भाई बैनों से अपील करूंगा कि बिना किसी बैकावे में बिना किसी संकोष के आगे बढ़कर जो भारस्तरकार की योजना है मानने प्रदान मंत्री श्री नरेद्र मोती जी का बार बार आग रहा है और उन्होंने इसलिए फ्रयम एंस में जाकर करके वेक्सिनेशन कराया ताकि देश में संदेश जाए तभी लोगों को आगे बढ़कर वेक्सिन लगाने का काम करना चाहिए और इसमें सहयोग करना च यही मकसद था क्योंकि आप एक जमीन से जुड़ेवे हैं और आपकी आवाज लोग सुनते हैं समझते हैं आपका इतना प्रभाव है और जब आप यह बात कहेंगे तो लोग उसको शहर से समझेंगे और सुनेंगे और कोविर शीलिया जो भी वैक्सिन वो लगा रहे हैं उ गोँद्धा रहे हैं तो आपको भादाएम नियुक्षित टैंका अवरेवाद स्विर शीलिया आपका इंगे तर्टार में समझेंगे और सायरने इस उड़ेति हैं द्नेपकाश हो भी जिए खिर वाच्वाण का भी पानेएर भी नियुक्ते हैं आपकी कहां एंगड में ध